हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल vastu tips Gharelu Upchar में। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
यदि आपने भी घर में तुलसी लगाई है तो तुलसी से जुड़े कुछ नियम होते हैं जिन्हें हमें ध्यान में रखना चाहिए। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे तुलसी से जुड़े कुछ नियमों के बारे में। सभी धार्मिक अनुष्ठानों में तुलसी का प्रयोग बहुत ही शुभ माना गया है। पुराणों के अनुसार तुलसी के पत्ते तोड़ने के कुछ नियम होते हैं और अगर इन्हें ना माना गया तो इसके गलत प्रभाव देखने को भी मिलते हैं। आज हम जानेंगे तुलसी के पत्ते तोड़ने से कौन सी गलतियां बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। शास्त्रों में तुलसी के महत्व के बारे में बहुत कुछ बताया गया है। भगवान विष्णु को तुलसी अति प्रिय होती है। जहाँ तुलसी प्रसन्न होने पर धन धान्य की कमी को पूरा करती है, वहीं अगर वह नाराज हो जाए तो व्यक्ति को कंगाल बनाने में भी पीछे नहीं हटती। धार्मिक मान्यताओं की बात करें तो ऐसे कुछ नियम हैं जिन्हें तुलसी की देखरेख में ध्यान में रखा जाता है। तो चलिए जानते हैं कौन से हैं वो नियम। तुलसी से जुड़े कुछ नियम। आमतौर पर पौधों को रात के समय पानी देने या उनकी पत्तियां तोड़ने से परहेज करें। वहीं मान्यताओं के अनुसार यह माना जाता है कि शाम को सूर्यास्त के बाद तुलसी नहीं छूनी चाहिए। तुलसी के पौधे को प्लास्टिक के गमले में लगाने की सलाह नहीं दी जाती है। वास्तु के अनुसार भी मिट्टी के गमले में ही तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। इस गमले में हल्दी और नींबू के मिश्रण से श्री राधा कृष्ण लिखना बेहद शुभ माना गया है। शास्त्रों में बताया गया है कि तुलसी की पत्तियों को रविवार के दिन नहीं तोड़ना चाहिए, क्योंकि भगवान विष्णु का दिन होता है और तुलसी उनके लिए प्रिय है। रविवार के दिन तुलसी के पौधे को जल भी नहीं देना चाहिए। मान्यता है कि तुलसी माता रविवार के दिन भगवान विष्णु के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। ऐसे में जल देने से व्रत खंडित हो जाता है। विष्णु पुराण के अनुसार एकादशी, द्वादशी, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण के दिन तुलसी नहीं तोड़नी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार तुलसी की पत्तियां शाम के समय नहीं तोड़नी चाहिए, क्योंकि तुलसी राधा रानी के स्वरूप मानी गई है। मान्यता है कि शाम के समय राधा रानी श्री कृष्ण के साथ होती हैं, इससे शाम को तुलसी तोड़ने की मनाही है। तुलसी को कभी भी बिना नहाए नहीं छूना चाहिए। हमेशा साफ सुथरे होकर ही तुलसी तोड़नी चाहिए, अन्यथा भगवान तुलसी दल को स्वीकार नहीं करते हैं। घर में कभी भी तुलसी का सूखा पौधा नहीं रखनी चाहिए। इसे किसी बहती नदी या फिर तालाब में प्रवाहित कर दें, क्योंकि सूखी तुलसी का पौधा घर में रखने से कई नकारात्मक ऊर्जा घर के अंदर प्रवेश करती हैं। तुलसी की पत्तियों को भगवान विष्णु के सभी अवतारों को चढ़ाना चाहिए, लेकिन भगवान गणेश और भगवान शिव को तुलसी अर्पित नहीं की जाती है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूं।